आप सभी को मेरा नमस्कार। शोध आलेख माला में आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ दूसरा शोध आलेख, सेकंड रिसर्च आर्टिकल। साथियों, इस दूसरे शोध आलेख का शीर्षक है भारतीय राजनीतिक चिंतन में दलितोद्धार का पूना पैक्ट, Gandhi बनाम अंबेडकर, bahujan साहित्य लेखक K C Samota की कलम से। साथियों, यह शोध आलेख मैंने सेलेक्ट किया है मध्य प्रदेश दलित साहित्य अकादमी प्रकाशन के द्वारा पूर्वादेवा पूर्वदेवा नामक शोध पत्रिका में प्रकाशित श्रृंखला से। यह सामाजिक विज्ञान शोध पत्रिका है और पिछले 27 वर्षों से इसका प्रकाशन जारी है। इसके संयुक्तांक जो अंक 107 और 108 के रूप में अक्टूबर 21 से मार्च 2022 में प्रकाशित हुआ है। उस शोध आलेख पर आइए हम विस्तार से परिचर्चा करते हैं। भारतीय राजनीतिक चिंतन में दलितोद्धार का पूना पैक्ट, Gandhi बनाम अंबेडकर। साथियों, भारतीय राजनीतिक चिंतन में दलितोद्धार का पूना पैक्ट, Gandhi बनाम अंबेडकर, लेखक हैं इसके डॉक्टर कैलाशन सामोता। आप सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान विभाग राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर में पदस्थ हैं। सबसे पहले आलेख के शीर्षक के बाद हम आलेख के सारांश पर बातचीत करेंगे। यदि भारतीय स्वाधीनता संग्राम की सामाजिक सुधार की प्रगतिवादी धारा के बारे में जानने का प्रयास किया जाए तो अनेकानेक महानायकों में अंबेडकर एवं Gandhi के नाम पर दलित उद्धार के संदर्भ में अनेकानेक भ्रांतियाँ, मिथ्याएँ, संकीर्णताएँ एवं वैचारिक प्राधान्य स्थापित करने वाले चिंतन का सामना करना पड़ता है। भारतीय चिंतन में यह दृष्टिकोण पूना पैक्ट 1932 के समय विशेष रूप से चर्चा में आया। यद्यपि ये आम पाठक के लिए इतना आसान नहीं है कि वंचित समूह है या जिन्हें Gandhi ने हरिजन के रूप में अभिव्यक्त किया है, वे वास्तव में हरिजन अर्थात हरि या विष्णु के जन थे या केवल Gandhi ने हरिजनों को गुमराह करने का कार्य किया। उस हाशिए पर खड़े समूह के कल्याण के लिए Gandhi ने जो रचनात्मकता के कदम उठाए, क्या वे अंबेडकर के सामाजिक न्याय अथवा दलितों के उत्थान के चिंतन के ही अनुकूल अथवा समानांतर या समकक्ष थे? ये शोध प्रश्न इस आलेख में उठाया गया है। इसके अलावा अथवा दलित समुदाय के उत्थान के लिए Gandhi व अंबेडकर का मार्ग क्या एक दूसरे से अलग था? दलितों के कल्याण पर क्या दोनों महानायकों के बीच साधनों या तौर तरीकों को लेकर मतभेद थे अथवा सामाजिक एवं राजनीतिक विश्लेषण में इनके चिंतन के बीच द्वैतवाद उत्पन्न किया गया है या आधुनिक भारतीय राजनीति ने इसे समन्वित कर दिया है?
मेरे इस शोध पत्र में इन्हीं शोध प्रश्नों के यथार्थ मंतव्य तक पहुंचने का सार्थक प्रयास किया गया है। शोध आलेख के मुख्य शब्द सामाजिक न्याय, दलितोद्धार, जो दलित और उद्धार से मिलकर बना है, राजनीतिक, मानवता, रचनात्मक कार्यक्रम इत्यादि हैं। साथियों, सबसे पहले शोध आलेख के बारे में हम सामान्य परिचय पर परिचर्चा करेंगे, उसके बारे में विगतवार परिचर्चा करेंगे। सबसे पहले सांप्रदायिक पंचांग एवं पूना पैक्ट 1932 की वास्तविकता तथा बाबा साहब अंबेडकर बनाम Gandhi के दलितोद्धार चिंतन का मूल्यांकन। अस्पृश्यता का अंत Gandhi के मानवीय जीवन का केंद्रीय बिंदु रहा है। वे 1920 के आरंभ से ही भारत में हिंदू समाज में अछूत समझे जाने वाले समुदाय को इस पीड़ा से मुक्ति दिलाना चाहते थे और इसीलिए उन्होंने असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को अंतिम रूप स्वीकार किए जाने वाले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 के अंतर्गत हिंदू जाति से अछूत की सामाजिक समस्या के निदान का उल्लेख किया। इस दिशा में सबसे बड़ा मोड़ सांप्रदायिक पंचाट अगस्त 1932 की उद्घोषणा के बाद आता है। हमें दलितोद्धार के कल्याणकारी चिंतन में Gandhi व अंबेडकर के चिंतन को समझने के लिए उस वस्तु स्थिति की गहनता को जानना होगा जिसकी वजह से Gandhi बनाम अंबेडकर चिंतन सबके सामने मुखरित हुआ। इस अभिव्यक्ति के पीछे की कहानी सांप्रदायिक पंचाट एवं पूना पैक्ट में अंतर्निहित है। पूना पैक्ट के संदर्भ में ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास एक ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल है, जिसको पूना पैक्ट के नाम से जारी भी किया गया है, उसे भी आप पढ़ सकते हैं। दूसरे गोलमेज सम्मेलन के दौरान Gandhi अंबेडकर को वंचित समूह के लिए हिंदुओं से अलग पृथक निर्वाचन के विषय पर मनाने में असफल रहे। साथियों, तीन गोलमेज सम्मेलन हुए। हालांकि गोलमेज सम्मेलन का मतलब ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है, लेकिन यहाँ टेबल गोल नहीं थी, एक्चुअली वर्गाकार टेबल थी जिसके चारों तरफ बैठकर परिचर्चा की गई और आम बोलचाल की भाषा में राउंड टेबल का मतलब गोल टेबल नहीं होता है। Gandhi ने अंबेडकर के पृथक प्रतिनिधित्व की राजनीतिक मांग पर सम्मेलन के दौरान कहा, मैं पुरजोर रूप से ये बात कह सकता हूं कि यदि इस चीज़ का विरोध करने वाला मैं अकेला व्यक्ति था तो मैं आजीवन इसका प्रतिरोध करूंगा। वंचित समूह को किस तरह से राजनीतिक प्रतिनिधित्व दिया जाए, इसके विवाद का समाधान करने में दूसरा गोलमेज सम्मेलन असफल हुआ। डॉक्टर अंबेडकर की सलाह के अनुसार ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने सांप्रदायिक पंचांग घोषणा 16 अगस्त 1932 वंचित समूह के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्रों के प्रावधान को स्वीकृति प्रदान कर दी। इसने सामान्य निर्वाचन क्षेत्रों में हिंदुओं के साथ वंचितों को मताधिकार प्रदान किया और इसी के साथ वंचित समूह को विशिष्ट वंचित समूह निर्वाचन क्षेत्रों में एक अतिरिक्त मतदान का अधिकार होगा और इन निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या 71 एवं प्रावधान आगामी 20 वर्षों तक होगा। यह हिंदू समाज एवं वंचित समूह में विभाजन का साफ संकेत था। Gandhi लिखते हैं कि मैं महसूस करता हूं कि शताब्दियों से ये व्यवस्था विद्यमान रही है, लेकिन इसका गणितीय निदान नहीं हो सकता है और मैं ये भी जानता हूं कि पृथक निर्वाचन की व्यवस्था भी इसका कोई मूल नाशक समाधान नहीं है। Gandhi ने ब्रिटिश सरकार को पत्र लिखा कि जब तक वंचित समूह के लिए पृथक निर्वाचन की पद्धति के निर्णय को वापस नहीं लिया जाएगा, वे आमरण अनशन करेंगी। अंबेडकर ने भी कहा कि यदि Gandhi हिंदू समाज के हित के लिए अपने जीवन से संघर्ष करना चाहते हैं तो वंचित समूह भी उनके हितों के संवैधानिक संरक्षण के प्रावधानों के लिए संघर्ष करेंगी। Gandhi की यह लड़ाई कोई नैतिक लड़ाई नहीं है, अपितु ये केवल एक राजनीतिक स्टंट मात्र है। Gandhi ने पुणे की यरवदा जेल में इसका विरोध किया। Gandhi ने कहा कि मूल प्रश्न इस बात का है कि हरिजनों के साथ हरिजन जैसा व्यवहार किया जाए, अर्थात उनके साथ भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। परंतु ब्रिटिश सरकार हिंदुओं के राष्ट्रवाद का विभाजन कर रही है। 20 सितंबर 1932 को Gandhi ने जेल में ही आमरण अनशन शुरू कर दिया। Gandhi जातीय हिंदू एवं हरिजन के बीच परस्पर विश्वास का वातावरण सर्जित करना चाहते थे और वे अंबेडकर की क्षतिपूर्ति की मांग के रूप में तात्कालिक रूप से हिंदू समुदाय के द्वारा हरिजनों को एक सदस्य के रूप में स्वीकृति को परिशुद्धि या प्रायश्चित के रूप में अभिव्यक्त कर रहे थे। साथियों, इस गतिरोध के समाधान हेतु भारतीय नेतृत्वकर्ता मदन मोहन मालवीय, एन सी राजा, पुरुषोत्तम दास टंडन, राजगोपालाचारी ने मध्यस्थ की भूमिका निभाई और पृथक निर्वाचन प्रतिनिधित्व तथा संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र के बीच का कोई मध्यम मार्ग निकालने के लिए प्रयासरत थे। यद्यपि Gandhi पृथक या संयुक्त दोनों ही स्वरूप में सीटों का आरक्षण नहीं चाहते थे, जैसा कि उन्होंने लिखा है, मैं कदापि विश्वास नहीं करता हूं कि संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था हिंदू समुदाय के वंचित समूह की समस्या का निदान कर सकती है। किसी भी प्रकार का प्रतिनिधित्व कार्य या निर्वाचक की प्रबंधन भारत की इस वृहद सामाजिक समस्या का निदान करने में सफल नहीं हो सकेगा। किसी भी प्रकार के राजनीतिक प्रबंधन की अपेक्षा हरिजनों को हिंदू समाज में एक सम्मानीय स्थिति और समानता की परिस्थिति को स्थापित करने से ही समस्या का समाधान संभव हो सकेगा। Gandhi की मंशा पर साथियों कोई संदेह नहीं था, लेकिन Gandhi का जो तरीका था वह ब्राह्मणिकल स्टाइल का तरीका था। लेकिन वंचित जो घावों पर मरहम तो लगाता है, लेकिन घावों को कभी भी सही नहीं होने देता। लेकिन वंचित समूह की मनोदशा को भांपते हुए Gandhi ने समझौते के प्रावधान पर सहमति प्रदान की और कहा कि सार्वभौमिक मताधिकार की चुनाव प्रणाली में अनुसूचित जाति को प्रतिनिधित्व मिल जाएगा।
बड़ी संख्या में सीटें आरक्षित करें तो भी मुझे कोई आपत्ति नहीं है। वंचित समूह को संयुक्त निर्वाचन क्षेत्रों के साथ आरक्षित सीटों के प्रावधान के विषय पर समझौते के लिए तैयार कर लिया गया। अंबेडकर Gandhi के इस प्रस्ताव से सहमत हो गए कि वंचित समूह की योजना सांप्रदायिक पंचांग से अधिक प्रतिनिधित्व की प्रत्याभूति प्रदान करेगी। अंबेडकर ने पूना की यरवदा जेल में बंद महात्मा Gandhi से मुलाकात करके आश्वासन प्राप्त किया कि प्रस्तावित योजना में वंचित समूह के हितों को पूरी तरह से सुरक्षित रखा जाएगा। दोनों समूह के नेताओं ने आपसी विचार विमर्श के परिणाम स्वरूप संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र के सिद्धांत पर आधारित सूत्र के अनुसार सांप्रदायिक पंचायत में दिए गए इकहत्तर पृथक निर्वाचन क्षेत्रों के प्रावधान के स्थान पर नौ प्रांतीय विधानमंडलों में वंचित समूह के लिए एक सौ अड़तालीस सीटें आरक्षित की गई तथा केंद्रीय विधानमंडल के सामान्य निर्वाचन क्षेत्रों या सीटों में से अठारह फ़ीसदी सीटें वंचित समूह के लिए आरक्षित करने का प्रावधान किया गया। यह भी निर्धारित किया गया कि सीटों के आरक्षण की निरंतरता भविष्य में पारस्परिक समझौते से निर्धारित की जाएगी। इस समझौते पर दिनांक 24 सितंबर 1932 को वंचित समूह व hindu समूह के नेताओं के द्वारा हस्ताक्षर किए गए तथा इसी के साथ इस प्रस्ताव को ब्रिटिश प्रधानमंत्री की स्वीकृति के लिए भेज दिया गया। इसे Gandhi Ambedkar समझौता अथवा पूना समझौता कहा जाता है। Gandhi ने अपने वायदे के अनुसार सितंबर 1932 को समझौता संपन्न होने के बाद आमरण अनशन समाप्त कर दिया। महात्मा Gandhi अपने संदेश में कहते हैं कि यह शुद्धिकरण के कार्य की शुरुआत है। यह साध्य की केवल शुरुआत है, न कि उसका अंत। ये तो उसका राजनीतिक भाग है, यद्यपि ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसमें कोई संदेह नहीं। तथापि आने वाले दिनों में इसके मुख्य भाग के बारे में hindu जाति के बड़े जनसमूह में विद्यमान तमाम सामाजिक व धार्मिक असमानताओं का भी अंत होगा। साथियों, अंबेडकर ने hindu नेताओं के बंबई आयोजित सम्मेलन में समझौते की पुष्टि करते हुए कहा कि मेरे व Gandhi के बीच बहुत कुछ समान था, लेकिन मैं आश्चर्यचकित हूँ कि ऐसा ही नजरिया यदि गोलमेज सम्मेलन के दौरान रखा गया होता, इस प्रक्रिया की आवश्यकता ही न होती। इसी सम्मेलन में सम्मेलन अध्यक्ष के द्वारा निम्न शब्दों के साथ एक संकल्प प्रस्ताव भी पारित किया गया कि अब से हम ये सब ये संकल्प लेते हैं कि किसी भी hindu व्यक्ति के साथ जन्म के कारण छुआछूत का व्यवहार नहीं किया जाएगा तथा सार्वजनिक कुओं, तालाबों, सड़कों, सरकारी विद्यालयों और ऐसे अन्य सभी सार्वजनिक संस्थाओं में उनका समान अधिकार होगा। इन अधिकारों को सबसे पहले अवसर के रूप में वैधानिक स्वरूप दिया जाएगा और स्वराज संसद का पहला कार्य होगा। उस समय तक इनको इंस्टीट्यूटरी पहचान नहीं मिलती है। पूना पैक्ट और Gandhi के दलितोद्धार के रचनात्मक कार्यक्रम। Gandhi ने 1932 के पैक्ट के दरमियान की अवधि में हरिजन शब्द के माध्यम से दलित समुदाय को संबोधित किया और उसे हरि के जन अथवा भगवान विष्णु के जन या लोक के अर्थ में अभिव्यक्त किया। 25 व 30 सितंबर 1932 को बंबई में आयोजित सम्मेलनों में दलितोद्धार के अनेक कार्यक्रमों के बारे में निश्चय किया गया तथा तय किया गया कि हरिजनों को पूर्ण राजनीतिक एवं सामाजिक समता प्राप्त होगी तथा सभी प्रकार की धार्मिक एवं सामाजिक विषमताओं का अंत किया जाएगा। समझौते की परिणति के लिए Gandhi ने दलित समुदाय के कल्याण के लिए व्यक्तिगत स्तर पर अनेक रचनात्मक कार्यक्रमों का संचालन किया गया, जिनमें hindu जाति के लोगों को इस अस्पृश्यता की भावना का त्याग करने, अछूत समझे जाने वाले समुदाय के कस्बों, मलिन बस्तियों में जाकर स्वच्छता को बढ़ावा देने, शराब के सेवन एवं मांसाहारी भोजन को त्यागने इत्यादि ब्राह्मण गुणों को विकसित करने का उत्तरदायित्व प्रदान किया गया।
30 सितंबर 1932 को पंडित मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में बंबई के कावासाजी जहांगीर हॉल में हिंदुओं की एक बड़ी सार्वजनिक बैठक आयोजित हुई। एक प्रस्ताव के द्वारा इस बैठक में हरिजन सेवक संघ की स्थापना का निर्णय किया गया, जिसका मुख्यालय दिल्ली में और अन्य प्रांतों में इसकी शाखा के रूप में एक केंद्र स्थापित करने का निर्णय भी किया गया, जिनका मुख्य ध्येय होगा कि वह अस्पृश्यता के खिलाफ प्रचार प्रसार करेंगे तथा इसी कड़ी में निम्न तात्कालिक कदम उठाए जाएंगे, जैसे कि सभी सार्वजनिक कुओं, धर्मशालाओं, सड़कों, विद्यालयों तथा शवदाह गृहों इत्यादि को अनुसूचित जाति समुदाय अस्पृश्य लोगों के लिए खोला जाए और सभी मंदिरों को वंचित समूह के लिए सदस्यों के लिए खोला जाए। हालांकि व्यवहार अलग था। इसी बैठक के अंतर्गत घनश्याम दास बिड़ला को अध्यक्ष तथा अमृतलाल विठल दास को सदस्य सचिव नियुक्त किया गया और हरिजन सेवक संघ के एक संगठन कार्य प्रणाली के संचालन तथा दलितोद्धार के कार्यक्रमों को चलाने हेतु कोष की व्यवस्था करने को अधिकृत किया गया। जैसा कि 7 नवंबर 1932 को अस्पृश्यता के बारे में दिए गए वक्तव्य से स्पष्ट होता है कि Gandhi के प्रयासों से इस समय दासत्व के रूप में जीवन यापन करने वाले वंचित समुदाय के लगभग 6 करोड़ लोगों के उत्थान के लिए एक बड़ा धार्मिक सुधार आंदोलन चलाया गया। अंबेडकर के प्रश्न और Gandhi के दलितोद्धार के रचनात्मक कार्यक्रम में समानता का परीक्षण। एक ऐसा तथ्य जिसे गांधीवादी शोधार्थी सदैव या तो नज़रअंदाज करते हैं अथवा उसे दूसरे स्वरूप में अभिव्यक्त करते हैं। इसके वास्तविक कारण को जानने के लिए हमें इस तथ्य का मालूम करना होगा कि आखिरकार Gandhi ने पूना पैक्ट के दरमियान ही अचानक दलितोद्धार की दिशा में उच्च जाति हिंदुओं को प्रोत्साहित क्यों किया। केवल सांप्रदायिक पंचाट की वजह से या hindu एकता को बनाए रखने के लिए या किसी अन्य कारण से ऐसा किया। प्रथम गोलमेज सम्मेलन में जिसमें Gandhi शामिल नहीं थे, अंबेडकर के द्वारा ब्रिटिश सरकार के समक्ष वंचित समुदाय का पक्ष रखते हुए कहा गया कि जब हम वंचित तबके की वर्तमान स्थिति में ब्रिटिश शासन से पूर्व की दशा के बीच तुलना करते हैं, अर्थात अंग्रेजों के भारत आगमन को विभाज्य समय रेखा माने तो हम देखते हैं कि ब्रिटिश पूर्व भारत में हम छुआछूत के कारण एक घर्षणास्पद या विभत्स स्थिति में थे, तो ब्रिटिश शासन ने इसके उन्मूलन के लिए क्या कुछ किया। यदि हम ब्रिटिशर के आने से पहले गांव के कुएं से पानी खींचकर नहीं निकाल सकते थे, तो ब्रिटिश सरकार ने कुएं से पानी निकालने के लिए वंचित तबके को कोई अधिकार सुनिश्चित किया। ब्रिटिश पूर्व भारत में हमें मंदिरों में प्रवेश नहीं कर सकते थे, तो क्या अब हम मंदिरों में प्रवेश कर सकते हैं? ब्रिटिश आगमन से पूर्व हमें पुलिस बलों में भर्ती नहीं किया जाता था, तो क्या अब ब्रिटिश सरकार हमें भर्ती की अनुमति देती है? ब्रिटिश से पूर्व भारत में हमें सेनाओं में योग्य नहीं समझा जाता था, तो क्या अब सेनाओं के दरवाजे हमारे कैरियर के लिए खुले हैं? इन सब सवालों के क्या हम सकारात्मक जवाब दे सकते हैं? तो फिर ब्रिटिश शासन ने पिछले 150 वर्षों में वंचित समुदाय के लिए क्या किया है? ध्यान रहे कि Gandhi के रचनात्मक कार्यक्रमों में इन्हीं सवालों को शामिल किया गया, न कि वंचित तबके की मूल समस्या के निदान के उपायों को। इससे भी अधिक यदि प्रश्नों की ही बात है तो शोधार्थियों को इस तथ्य पर भी ध्यान देना चाहिए, अर्थात जैसा कि अंबेडकर ने 1932 के बाद के अनेक घटनाओं का सप्रमाणिक जिक्र किया और लाहौर के जात पात तोड़क मंडल के पत्राचार उन्नीस सौ तिरपन में अर्थात पूना समझौते के बाद लिखा कि मैं राजनीतिक प्रवृत्ति के हिंदुओं से पूछता हूँ, जब आपने अपने ही देश के अछूतों जैसे एक बहुत बड़े वर्ग को सार्वजनिक स्कूल का प्रयोग नहीं करने दे, देते तो क्या आप राजनीतिक सत्ता के योग्य हैं? जब आप उन्हें सार्वजनिक कुओं का प्रयोग नहीं करने देते तो क्या आप राजनीतिक सत्ता के योग्य हैं? जब आप उन्हें आम सड़कों का प्रयोग नहीं करने देते तो क्या आप राजनीतिक सत्ता के योग्य हैं? जब आप इन्हें अपनी पसंद के आभूषण और वेशभूषा धारण नहीं करने देते तो क्या आप राजनीतिक सत्ता के योग्य हैं? जब आप उन्हें उनकी पसंद का भोजन नहीं करने देते तो क्या आप राजनीतिक सत्ता के योग्य हैं? Gandhi कहते हैं कि तुम्हें उनको शिक्षित करना चाहिए, उनके बीच स्वच्छता को विस्तृत करना चाहिए, उन लोगों में सामाजिक चेतना को जागृत करना चाहिए ताकि वे स्वयं की दशाओं में सुधार करना सीखें। हरिजन सेवक संघ Gandhi के दिमाग की ही उपज था। Gandhi के सुझाव के अनुसार इसके केंद्रीय बोर्ड की संरचना को जातीय hindu और वंचित समूह के माध्यम से गठित करने का प्रावधान किया गया। अतः पंद्रह सदस्यों के इस बोर्ड में चार सदस्य वंचित समूह से रखने का प्रावधान किया गया, जो कि छुआछूत की धारणा के खिलाफ संघर्ष के लिए कटिबद्ध हो। 9 मार्च 1933 के हरिजन सेवक संघ के संविधान प्रारूप के दौरान वंचित समुदाय के चार सदस्यों के रूप में भीमराव जी अंबेडकर, दीवान बहादुर श्रीनिवासन, राव बहादुर एम जी राजा, पालनकर बालू को शामिल किया गया। ज्ञातव्य रहे कि एम सी राजा, बी एस मुंजी अंबेडकर के बीच पहले से विवाद बना हुआ था। गांधीवादी शोधार्थी अपने पक्ष को मजबूत करते हुए उस पत्र का हवाला देते हैं जो कि बाबा साहब के द्वारा हरिजन सेवक संघ के सचिव को लिखा गया था। अंबेडकर ने स्वयं के लिए इस केंद्रीय बोर्ड में स्थान का स्वीकार किया तथा हरिजन सेवक संघ के सचिव ठक्कर को 14 नवंबर 1932 को एक पत्र लिखा तथा इसमें बाबा साहब ने अस्पृश्यता के उन्मूलन संबंधी विचारों को रेखांकित किया और सचिव से निवेदन किया कि इस दिशा में कार्यक्रम तैयार करते समय उनके विचारों को स्वीकार किया जाए। लेकिन केवल इस पत्र के आधार पर अथवा कुछ निश्चित वक्तव्यों के आधार पर संबंधित संदर्भ को गहनता से समझे बिना ही गांधीवादियों के द्वारा अंबेडकर के चिंतन का अपने तरीके से स्पष्टीकरण दिया जाता है, जो कि शोधार्थी की दृष्टि से कदापि सही नहीं है। इसी वजह से गांधीवादी शोधार्थी अंबेडकर के मौलिक विचारों को Gandhi के समकक्ष साबित करने का व्यर्थ प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि जैसा कि श्रीनिवासन और क्रिस्टोफर जैफरलोट दोनों ने हरिजन सेवक संघ के संदर्भ में अंबेडकर के चिंतन को अभिव्यक्त करते हुए बताया है कि हरिजन सेवक संघ को जातीय हिंदुओं और वंचित समुदाय के बीच अंतर्जातीय विवाह एवं अंतर्जातीय भोजन या सामूहिक भोज को प्रोत्साहित करने के लिए अभियान चलाया जाना चाहिए। इसी के माध्यम से वंचित समुदाय के भेदभाव एवं शोषण की परंपरा को मुक्ति दिलाया जाना संभव हो सकेगा। Gandhi इसके विपरीत जाति व्यवस्था को वर्ण धर्म के रूप में स्वीकार करते हैं। स्वयं Gandhi के शब्दों में अंतर्जातीय भोज उनके दलितोद्धार के अभियान का अभिन्न हिस्सा नहीं है। यद्यपि यदि वंचित तबका सामूहिक भोज आयोजन करता है तो इसका स्वागत करते हैं, क्योंकि ये एक स्वस्थ सामाजिक परंपरा का संकेत होगा और वे उन लोगों के समर्थन में तालियां बजाना चाहते हैं जो इसे एक मा, एक मानवीय व्यवहार में एक धर्म मानते हैं।
Gandhi के दलितोद्धार कार्यक्रम पर बाबा साहब का चिंतन। अंबेडकर के मूल चिंतन से स्पष्ट है कि इन कार्यक्रमों से Gandhi केवल एक संतुष्टि चाहते थे, लेकिन वास्तविक समस्या जाति प्रणाली के अंत से जुड़ी हुई थी और अभी भी है। Gandhi के रचनात्मक कार्यक्रमों से मानवीय हित की व्यवस्था में निसंदेह बदलाव संभव था, लेकिन शताब्दियों से निरंतर चली आ रही मानवीय शोषणकारी व्यवस्था में कोई मूल बदलाव आने वाला नहीं था, क्योंकि केवल कच्ची या गंदी एवं मलिन बस्तियों में जाने से, स्वच्छता अभियानों से, उनके घर भोजन करने से, जैसा कि आज भी भारतीय राजनीति में देखने को मिलता है, चाहे वह अमित शाह के द्वारा दलितों के घर भोजन करना हो या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पाँच सफाई कर्मियों या वंचित तबके के पैर धोने का नाटक या राहुल Gandhi के द्वारा दलितों के घर भोजन करने का पैंतरा इत्यादि ऐसे ही उदाहरण हैं। लेकिन ऐसा करने से उनकी सामाजिक परिस्थिति में आज तक कोई बदलाव नहीं आया है। ये हकीकत हमें समझनी है। ये गांधीवादी शोधार्थियों के लिए कटु सत्य है जिसे उन्हें गांधीवादी होने के कारण स्वीकार करना ही होगा। Gandhi का ये कार्यक्रम भी मूल समस्या से ध्यान हटाने के अलावा कुछ भी नहीं था। जैसा कि जात पात तोड़क मंडल और लाहौर सम्मेलन 1935-36 के दौरान उत्पन्न दशाओं में अंबेडकर के पत्र को पढ़ने पर मालूम होता है कि मुझे जात पात तोड़क मंडल के सदस्यों की स्थिति पर निश्चय खेद है, जिन्होंने इस सम्मेलन की अध्यक्षता करने के लिए मुझे आमंत्रित करने की महती कृपा की है। मुझे यकीन है कि अध्यक्ष के रूप में मेरा चुनाव करने पर उनसे अनेक प्रश्न पूछे जाएंगे। मंडल को इस बात को स्पष्ट करने के लिए कहा जाएगा कि उसने लाहौर में हो रहे समारोह की अध्यक्षता करने के लिए बम्बई से किसी व्यक्ति को क्यों बुलाया है। मुझे विश्वास है कि मंडल को इस समारोह की अध्यक्षता करने के लिए मुझसे कहीं अधिक योग्य व्यक्ति आसानी से मिल सकता था। मैंने हिंदुओं की आलोचना की है, मैंने महात्मा के प्रभुत्व पर संदेह प्रकट किया है, जिन्हें वे श्रद्धा की दृष्टि से देखते हैं। वे मुझसे घृणा करते हैं, उनके लिए मैं उनके बाग में एक सांप के समान हूँ। इसमें संदेह नहीं कि राजनीतिक मनोवृत्ति के hindu इस मंडल से इस बात का स्पष्टीकरण मांगेंगे कि सम्मानजनक पद के लिए मुझे क्यों बुलाया गया है। ये एक बड़े साहस का काम है। अगर कुछ राजनीतिक hindu इसे अपमान समझते हैं तो मुझे इस पर कोई आश्रय नहीं होगा। अंबेडकर के चिंतन में अस्पृश्यता एक मानसिक अभिवृत्ति या नजरिया था जो कि इतनी आसानी से उच्च जाति हिंदुओं के जहन से विमुक्त होने वाला नहीं था, क्योंकि ये पिछले 2000 वर्षों से वैदिक समय से उनके मस्तिष्क में धूल की तरह जमा हुआ था और अब इसे विपरीत दिशा में संचालित करना था। अंबेडकर के द्वारा चार्ल्स ए सेल्डन को दिए गए साक्षात्कार में, जो कि 30 नवंबर 1930 को दी न्यूयॉर्क टाइम्स में प्रकाशित हुआ, में कहा गया कि अस्पृश्यता या छुआछूत या वंचित समुदाय के साथ भेदभाव की शोषणकारी hindu सामाजिक व्यवस्था दासता से भी कहीं अधिक बुरी व्यवस्था है, जिसे बाद में कानून के माध्यम से समाप्त किया जा सका, लेकिन इसे समाप्त करने के लिए कानून से भी अधिक आवश्यकता होगी। जैसा कि अंबेडकर के जीवनी लेखक धनंजय कीर लिखते हैं कि अंबेडकर ने व्यक्त किया है कि हरिजन सेवक संघ की गतिविधियों को वंचितों के मंदिरों में प्रवेश की समस्या की अपेक्षा उनकी शैक्षणिक आर्थिक उन्नति के साथ साथ सामाजिक सशक्तिकरण की दिशा में प्रभावी होना चाहिए।
Gandhi केवल भौतिक परिवर्तनों के माध्यम से सामाजिक मनोवैज्ञानिक समस्या का समाधान खोजने के मार्ग पर चल रहे थे, जबकि इसके निदान के लिए जाति हिंदुओं के सामाजिक प्रारूप एवं उनके मानसिक दृष्टिकोण में बदलाव की आवश्यकता थी। यह रोटी एवं बेटी के संबंधों की आवश्यकता से जुड़ी हुई थी। यही कारण है कि Gandhi केवल कपड़े बदलने की बात कर रहे थे, लेकिन अंतर्मन पर ध्यान नहीं दे रहे थे। बाबा साहब समस्या को जड़ से समाप्त करने के पक्षधर थे, जबकि Gandhi जो कि वर्ण व्यवस्था के रूप में जाति व्यवस्था को बनाए रखने के समर्थक बने रहे। यद्यपि व्यक्तिगत रूप से Gandhi ने स्वयं के बेटे रामदास के अंतर्जातीय विवाह को स्वीकार किया, अपितु अपने दूसरे बेटे देवदास को भी दूसरे वर्ण की लड़की से शादी करने की अनुमति दी तथा इसी तरह से अपनाई गई लड़की लक्ष्मी का विवाह एक ब्राह्मण लड़के से कराया। वास्तव में अंतर्जातीय विवाह भोज पर दोनों चिंतकों के बीच मौलिक अंतर था, जिसका जिक्र मैंने अन्य आलेख में विस्तार से किया है। पूना पैक्ट Gandhi की राजनीतिक एवं सामाजिक एवं नैतिक विजय थी। वे महसूस करते हैं कि Gandhi ने वंचित समूह को hindu समुदाय बनाए रखने में सफलता प्राप्त किया। गैल ओमवेट लिखते हैं कि यदि Gandhi hindu समुदाय के पृथक्करण को रोकने में सफल हुए तो वहीं अंबेडकर एक नैतिक ध्येय के रूप में वंचित समूह के राजनीतिक अधिकार को और इसके संरक्षण के लिए विधान निर्माण को स्थापित करने में सफल हुए। साथियों, Gandhi ने उसी वृद्ध भारत की योजना को अपनाया कि आमरण अनशन करते हैं, रूठ जाते हैं और अपनी बात को मना लेते हैं, जो कि अनैतिक था, जो कि अवैधानिक था और जो कि सामाजिक दबाव था। इस प्रकार निष्कर्ष के रूप में हम उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट होता है कि यदि हमें दलितोद्धार के चिंतन को अथवा किसी अन्य विषय के बारे में हकीकत जाननी हो तो उसके तमाम पक्षों के बारे में समग्रता के साथ अनुसंधान करना होता है। किसी एक पक्ष को अधिक महत्व देने से हमारा अनुसंधान पारदर्शी, निष्पक्ष एवं न्यायप्रिय नहीं होता है। यदि वह किसी अंतर्निहित लक्ष्य को प्राप्त करने में आंशिक रूप से भले ही सफल हो जाए, लेकिन सत्य अधिक समय तक छिपा हुआ नहीं रहता है। Gandhi के द्वारा दलितोद्धार की दिशा में भौतिक रूप से अनेक रचनात्मक कार्यक्रमों का संचालन किया गया और निस्संदेह उन्होंने मानवता की दिशा में कार्य किया है, लेकिन फिर भी इस दिशा में किसी ने Gandhi से कई गुना बेहतर एवं परिवर्तनकारी यथार्थ कार्य किया है तो वे मानवता के मसीहा बाबा साहब B. R. Ambedkar थे। Gandhi के भौतिक एवं मानसिक कार्यक्रमों से मौलिक समस्या का कोई निदान नहीं होने वाला था, इसलिए यह कहना कि दोनों एक ही मार्ग पर थे बचकाना या भेदभावपूर्ण शोध का प्रतीक होगा। साथियों, ये है संदर्भ जहां से ये आर्टिकल में अपने पक्ष में वक्तव्य शामिल किए गए हैं। आप सभी का एक बार फिर से तहे दिल से आभार।